Hey guys, welcome to natural living DRX. आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं उसका नाम है पुरुष यौन विकारों को कैसे ठीक किया जा सकता है acupressure के द्वारा। जी हाँ, बहुत सारे ऐसे रोग होते हैं लाइक मेल इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम्स या मेल हार्मोनल प्रॉब्लम्स या लो सेक्स डिज़ायर या फिर स्टेमिना या पावर की कमी। सो पुरुषों के जितने भी यौन विकार होते हैं उससे संबंधित आज मैं इस वीडियो में ऐसे acupressure पॉइंट आपसे शेयर करने जा रही हूँ जो कम्प्लीटली सेफ है और जिनका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लगभग 90% तो उनके रिजल्ट्स आते हैं। लेकिन उसके साथ साथ पॉइंट्स बताने के साथ साथ मैं कुछ ज़रूरी बातें भी शेयर करूंगी, क्योंकि अगर आप उन्हें फॉलो नहीं करेंगे तो फिर ये पॉइंट्स उतने अच्छे से वर्कआउट नहीं करेंगे। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक अपील, अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं, मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करिए ताकि आप मेरा वीडियो मिस ना करें। आप मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं लाइक फेसबुक एंड इंस्टाग्राम। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, जो पुरुष हार्मोन होता है जिसे टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं, कई लोगों में वो लो हो जाता है या वो उतनी अच्छे से प्रोड्यूस नहीं होता बॉडी में, जिससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। अब आप बात करेंगे क्या होता है। एक्चुअली जितनी भी यौन विकार होते हैं पुरुषों में, उसके लिए कहीं काफी हद तक ये जो हार्मोन होता है ये बहुत ज्यादा जिम्मेदार होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। सो, आज जो मैं पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगी उसको अगर आप यूज करते हैं, अगर आप 3 से 4 महीने अगर आप उसको डेली प्रैक्टिस में लाते हैं, उनमें प्रेशर देते हैं या उनमें मैग्नेट्स लगाते हैं या सीड्स लगाते हैं, तो आपके वो पॉइंट्स एक्टिवेट होंगे, जिससे आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो तो बढ़ेगा ही, साथ साथ जो उसकी वजह से जो परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे मूड स्विंग्स हो गई या लेजीनेस आती है बॉडी में, या बहुत सारे आ, मैंने जेंट्स या पुरुषों में देखा है कि उनकी जो बियर्ड होती है वो ग्रोथ नहीं हो पाती cause of that hormone. So वो सारी प्रॉब्लम्स भी सॉर्ट अप होंगी। इसके अलावा जो उनका पावर एंड स्टेमिना की कमी होती है, जो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उन सभी प्रॉब्लम्स का ये एकमात्र बहुत ही अच्छा क्योर है। हालांकि आयुर्वेदा में या वेस्टर्न मेडिकेशन में बहुत सारी मेडिसिन्स भी आती हैं इसके लिए, लेकिन क्योंकि उनके काफी सारे साइड इफेक्ट्स भी होते हैं या कुछ लोगों को मेडिसिन गर्म कर जाती हैं या एक चीज ठीक होती है तो दूसरी प्रॉब्लम उसकी उसकी वजह से शुरू हो जाती है। लेकिन acupressure अपने आप में एकदम सेफ विधा है, यानी सेफ थेरेपी होती है, जिसमें आपको ना ही कुछ खाना है और ना ही कुछ उसका साइड इफेक्ट होता है, बल्कि उसके बहुत ज्यादा बेनिफिट होते हैं। तो कंप्लीटली सेफ होने की वजह से और इसके आउटकम रिजल्ट इसका इतना अच्छा होता है कि उस वजह से आ, मैं आपको यही रेकमेंड करूंगी कि आप इनकी प्रैक्टिस जरूर करें अगर आप इस तरीके की किसी भी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो। सो, जैसे मैंने कहा था कि इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ टिप्स भी आपको फॉलो करने पड़ेंगे, जैसे कि अगर आप किसी भी प्रकार के यौन विकार से गुजर रहे हैं, जैसे कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन है या फिर आपका नाइट फॉल की प्रॉब्लम है या फिर स्पर्मो ओजिया है या फिर ओजोस्पर्मिया होता है, ओब्लिगोस्पर्मिया होता है, जिसमें स्पर्म काउंट्स जो होते हैं वो डिक्रीज होने लगते हैं आपकी बॉडी में, जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी और इम्पोटेंसी की भी प्रॉब्लम्स आती हैं। सो, इस तरह की अगर दिक्कत है आपको तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करना होगा। पहली चीज, आपको अपने स्ट्रेस लेवल को बैलेंस करना होगा, अपनी डाइट को इम्प्रूव करना होगा, यानी कि जैसे फास्ट फूड वगैरह बहुत ज्यादा खाते हैं तो उसे बंद करना होगा, पौष्टिक न्यूट्रिशियस डाइट लेनी पड़ेगी जिसमें green vegetables, yogurt, chapati, like complete whole diet जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, आपके फैट्स, अमीनो एसिड, सारा कुछ बैलेंस होना चाहिए। सेकेंड थिंग है कि अगर आप वर्कआउट नहीं करते हैं तो अपनी लाइफ में थोड़ा सा वर्कआउट को शामिल करें ताकि आपकी मसल्स भी एक्टिव मोड पे आ सके और जो हार्मोन्स हैं वो अच्छे से बॉडी में प्रोड्यूस हो सके। थर्ड थिंग है, अगर आप किसी तरह की स्मोकिंग या किसी तरीके की भी इस तरह की चीज लेते हैं या मादक पदार्थों का सेवन करते हैं तो उनको अवॉइड करें फॉर ए वाइल जब तक आप अंडर ट्रीटमेंट हैं। एंड फोर्थ थिंग ये है कि आप आप जैसे कि दिन की शुरुआत किसी जूस या फलों को अपनी लाइफ में थोड़ी जगह दें ताकि आपका जो न्यूट्रिशन लेवल है वो हाई हो सके। सो, अब मैं बात करती हूँ कि कैसे और किस तरीके से आप इन पॉइंट्स को एक्टिवेट कर सकते हैं अपनी बॉडी में। सो, पहला जो पॉइंट होता है उसे बोलते हैं टी डब्ल्यू थ्री और इसे लोकेट करना बहुत ही इजी होता है। जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ, ये जो पॉइंट होता है ये आपके दोनों हाथों में होता है। ये आपके हाथों की जो फर्स्ट फिंगर होती है, जिसे इंडेक्स फिंगर भी बोलते हैं, ये आपके इंडेक्स फिंगर का जो फर्स्ट जॉइंट होता है, यानी कि ये पहला जॉइंट जो ये रहा, उसके जस्ट ऊपर होता है, यानी कि लगभग इस जगह पे आप देख सकते हैं मैंने इसे मार्क किया है। ये आपका ज्वाइंट है, ये ज्वाइंट की लाइन दिख रही है और इसके जस्ट अबव होता है, ऊपर ही ये पॉइंट होता है। इसका नाम है आपका टी डब्ल्यू थ्री और ये बहुत ही ज्यादा अच्छा पॉइंट है इन प्रॉब्लम्स के लिए। सो, पहले तो आप चाहें तो इसे अगर पेंसिल से एक्टिवेट करेंगे, पेंसिल से इसे, क्योंकि आपके पास अगर जिमी या प्रॉब है तो आप इसे यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप इस पॉइंट को थोड़ा प्रेशर देंगे, pumping pressure, press and release, press and release, press and release. उसके बाद आप चाहें तो मशीन, अगर आपके पास इस तरह की acupressure मशीन है तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि ये बहुत फायदेमंद होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसे नंबर टू पे आ, रखेंगे, ऑन करेंगे एंड सेंसेशन को भी नंबर टू पे रखेंगे एंड then देखेंगे कि ये देख रहे हैं ये फ्लिकरिंग करना शुरू कर दिया इसने। ये देखिए ग्रीन लाइट ऑन हो गई है, ये देखिए। तो इससे हम अपने इस पॉइंट को एक्टिवेट करेंगे। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो आप पेंसिल या किसी भी you know pen के जो पेन का पिछला हिस्सा होता है उससे भी कर सकते हैं, बट ये क्योंकि स्टिमुलेट करती है तो इसका असर ज्यादा होता है। सो अब मैंने इस पॉइंट पे इसे लगाया और इसको मैंने ऑन कर दिया और इस तरीके से मैंने इस पॉइंट को एक्टिवेट करना शुरू कर दिया। कुछ लगभग टेन सेकेंड्स तक मैं इसे एक्टिवेट करूंगी।
प्रेशर दूंगी, रिलीज करूंगी, प्रेशर दूंगी, रिलीज करूंगी, press and release, press and release. And then उसके बाद मैं इसको ऑफ कर दिया। एंड then आप चाहे तो इस पॉइंट पे मैग्नेट, बोल मैग्नेट या कोई भी मेथी का सीड भी लगा सकते हैं। आप देखिए मैंने मेथी का सीड, ये डॉक्टर यानी आपका जो मेडिकल टेप आता है, सर्जिकल टेप, उस पे लगा रखा है। अब इस टेप को आप अपने इसी पॉइंट पे जो सीड है उसे यहाँ पे रखेंगे एंड then ये टेप उस पे अराउंड रैप कर देंगे इस तरीके से, लाइक लाइक दिस। देखिए मैंने इसे लगा दिया है। एंड then इसे थोड़ा सा प्रेशर देंगे, हल्का सा दुखेगा बट that is fine, उससे ये पॉइंट एक्टिवेट होगा। अब इसको आप रात को लगाइए और रात भर लगे रहने दीजिए और सुबह इसे निकाल दीजिए, सुबह अपना काम काज कीजिए, फिर रात में लगा लीजिए। तो इस तरीके से ये पॉइंट बहुत ही अच्छा वर्क करता है, इसे बोलते हैं टी डब्ल्यू थ्री। और ये जितनी भी आपकी यौन विकारों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जितने भी पुरुषों की मेल प्रॉब्लम्स होती हैं, इन सब के लिए एकमात्र बहुत अच्छा पॉइंट है, जिसे अगर आप यूज करेंगे तो चार से पांच महीने में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सो ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट जो आपका आता है उसे बोलते हैं टी डब्ल्यू बी, और वो है आपकी इस फिंगर में, ये आ, जो आपका सेकेंड जॉइंट है उसमें इस बाहर की तरफ साइड में होता है। ये देखिए मैंने इसे मार्क कर दिया यहाँ पे, ये जो सेकेंड जॉइंट है इसके जस्ट अबव पिंकी फिंगर की साइड, ये जो आपकी छोटी उंगली है उसकी तरफ, ये जस्ट सेकेंड जो, ये जो आपका जॉइंट है इसे जस्ट ऊपर यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हैं। अब इसको भी आप पहले एक्टिवेट करेंगे, चाहे तो आप पेंसिल से इस जगह पे प्रेशर दीजिए, प्रेशर दीजिए, दो सेकंड रोके रहिए, होल्ड कीजिए प्रेशर को एंड then release कीजिए, फिर प्रेशर दीजिए, होल्ड कीजिए एंड रिलीज करिए। सो इस तरीके से आप इसे प्रेशर देंगे एंड रिलीज करेंगे। आप चाहें तो इस तरीके का अगर आपके पास acupressure रोलर हो तो आप इस जगह पे रोल कर सकते हैं, उसे अच्छे से इस, इस एरिया को एक्टिवेट कर सकते हैं। नहीं तो जैसे मैंने बताया, आप इस तरह की मशीन अगर है तो मशीन आप इस पॉइंट पे लगाएंगे इस तरीके से and press and release, press and release, and उस पॉइंट को एक्टिवेट करेंगे अच्छे से। और अगर वो भी नहीं है, आप चाहते हैं दिन भर बिजी हैं, तो आप अगेन हम सीड थेरेपी या बोल मैग्नेट अगर आप ऑर्डर कर सकते हैं, मैं लिंक दे दूंगी बोल मैग्नेट के एम, जो आप अमेजन से इसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो आप सिंपली थोड़ा सा सर्जिकल टेप लेंगे इस तरीके से, उसमें मेथी या जो ब्लैक पेपर यानी जो काली मिर्च होती है उसको लगाएंगे एंड then इस पॉइंट पे इसको रखेंगे एंड then जो टेप है उसे अच्छे से रैप कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए मैंने इसे अप्लाई कर लिया और ये आ रही आपकी यहाँ पे ब्लैक पेपर नजर आ रही है। ये देखिए इसको प्रेशर देंगे, थोड़ा सा हल्का सा दुखेगा लेकिन पॉइंट एक्टिवेट होगा। इसको बीच बीच में जब भी आपकी नींद खुले रात में आप इसे प्रेस कर सकते हैं, या आप चाहें तो इसे दिन में भी लगा सकते हैं। दिन में सुबह से लगाइए और रात में निकाल दीजिए और इसे बीच बीच में एवरी आवर दबाते रहिए ताकि वो पॉइंट प्रेस होता रहे। सो, ये थे दोनों आपके पॉइंट जिससे आप किसी भी तरीके का आपको ed की समस्या है, या आपका पावर या स्टेमिना की प्रॉब्लम है, या फिर आपकी कैसा भी नाइट फॉल है, या कुछ अन्य समस्या है, या जो आपने मैंने आपको बताया कि आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत ही लो है, आपको ओजोस्पर्मिया या फिर sperm count लेवल बहुत ही लो है, तो इन सभी समस्याओं का आप अगर इन दोनों पॉइंट्स को फॉलो करते हैं और प्रेशर देते रहते हैं तो तीन से चार महीने में जो आपके हार्मोन्स के लेवल हैं वो बढ़ जाएंगे, स्पर्म्स लेवल बढ़ जाएंगे। और आप फिर चाहे तो आप डॉक्टर से जाकर के इसकी एक जांच होती है, वो एक टेस्ट करा लीजिए, तो टेस्ट में आपको महसूस होगा कि आपका जो पहले का लेवल था और आपके लेवल में काफी अंतर आपको मिलेगा, क्योंकि completely tried and tested points हैं। तो ये था ओवरऑल वीडियो, और जो मैंने आपको हिदायतें बताई हैं आप अगर उसे भी फॉलो करेंगे तो आप पूरी तरीके से इन प्रॉब्लम से अपने आप को निकाल सकते हैं। सो, आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे तो उसे लाइक दे दीजिए, शेयर कर दीजिए, एंड अगर कोई भी क्वेरी हो तो उसे, अगर मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो सबकी रिप्लाई करना बहुत मुश्किल हो रहा है, मैं सॉर्ट अप भी नहीं कर पा रही। सो, अगर आपका कोई प्रश्न है, क्योंकि कुछ कमेंट्स होते हैं कोई अप्रिशिएट कर रहा है या कुछ ऐस, आ, ऐसे ही कमेंट्स होते हैं, तो अगर आपका कोई जरूरी प्रश्न है तो उसे hashtag natural living D R X उस क्वेश्चन को पूछने से पहले वहां पे जरूर टाइप कर दीजिए, ताकि मैं उसे आराम से सॉर्ट कर लूँ। क्योंकि कई बार लोग कहते हैं मैंने कमेंट करा बट मुझ, मुझ तक पहुंचा नहीं, क्योंकि कभी कभी यूट्यूब ओवरलैप कर देता है कॉमेंट्स को या स्किप हो जाते हैं समटाइम्स। तो आप आपके जो भी प्रश्न हो उसे आप hashtag natural living D R X बिना किसी जगह को छोड़े हुए, बिना किसी स्पेस के टाइप करेंगे और उसके बाद आपका जो भी प्रश्न है वो पूछे, तो मैं जब उसे ढूंढूंगी, सॉर्ट अप करूंगी तो आराम से आ जाएगा। फिर चाहे मैं उसके जवाब वहीं पे कमेंट में दे दूंगी या फिर कम्युनिटी पे शेयर कर दूंगी, कैसे भी मैं इसके रिप्लाई जरूर करूंगी। लेकिन ऐसे अगर आप लोग कमेंट, बहुत कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत सारे वीडियोस हैं, तो it's very hard for me to reply for all. So अगर आप hashtag natural living D R X type कर देंगे तो वो मेरे लिए आपको शॉर्टलिस्ट करना बहुत ईजी हो जाएगा। So please friend, be healthy and take care of yourself. Thank you.